नमस्कर दोस्तों, फूर डिवैंड में आप सभी का स्वागत है, आसा करती हूँ आप सब अच्छे हूँगी फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग की साथ बिल्कुल नए तरीकी से टेस्टी स्वयबिन की रेसिपी से एर करूँगी एक बर आप मेरे तरीकी से रेसिपी को बना के जरूर देखेगा, उम्मीद करते हूँ, पसंद आएंगे तो चलिए सुरू करते रेसिपी, तो आज के रेसिपी के लिए मैंने यहाँ पे डेर काप स्वयबिन सुयबिन को गरम पानी में 5 मिनिट भिगो के रखने के बाद, जब सुयबिन हमारा अच्छे से सौक्ट हो जाए, तब हम अच्छे से निचोडते हुए ले लेंगे सुयबिन अब अपने जुरत की हिसाब से कमिया जादा कर लीजेगा और आज के सुयबिन हम बनाने वाले हैं चाय के पत्ती से, तो कैसे बनाते हैं तो चलिए देख लेते हैं अब हम एक पैन में ले लेंगे 2 कब पानी, पानी जैसे हमारा हल्का गरम हो जाए हम डाल देंगे यहाँ पे एक चम्मच चाय की पत्ती पहले हम चाय में एक बॉइल आने देते हैं आज की सुयबिन की रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनके तयार होगा, बिल्कुल नए तरीके से मैंने आप सभी के साथ से यहर किया है, एक बार आप जरूर बना के देखिएगा जैसे बॉइल आ जाए हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पे कर देंगे और तीन मिनिट के लिए हम अच्छे से लिकर को बॉइल करेंगे तो मैं दूसरे गैस चुले पे टांसपर कर दूँगे और सबजी के लिए हम पैन रख लेंगे तो तीन मिनिट के लिए हमें इसे बॉई करना है, तीन मिनिट बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे अब हम पैन में ले लेंगे चार चम्मज तिल तिल जैसे गरम हो जाए हम डाल देंगे एक टुकरा दालचीनी के दो छोटी लाइची साथी हम डालेंगे एक चम्मत साबुत जीरा जीरा जैसी फ्राइ हो जाए हम डाल देंगे यहां पे दो मीडियम साइज के प्याज को पतले स्लाइस में काटके गैस का फ्लेम मीडियम करके हम प्याज को फ्राइ कर लेंगे जब तक प्याच का कलर अच्छे से चेंड ना हो जाए और दूसरी और हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे जो हम चाय का लीकर को बॉइल कर रहे थे 3 मिट हो गया है तो गैस का फ्लेम बंद करने के हम छोड़ देंगे फोड़ा सा ठंडा हो जाने के लिए प्रेंट्स आज की रेसिपी आप कौन से गाउं से या कौन से सहर से देख रहे हो मुझे कॉमेंट में जरूर बताएगा और रेसिपी बनाने के बाद थोड़ा सभी अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा से शेर भी कीजेगा प्याज का कलर जैसी चेंज हो जाए हम डालेंगे एक चम्मच अधरक और लेसन का पेस्ट एक मिनिट के लिए और अच्छे से फ्राई कर लेंगे अधर अगलेशन जैसे हमारा भून जाए हम डालेंगे ड्राई मसाले आदा चम्मच हम डालेंगे हल्दी दो चम्मच कस्मीडी रट चिली पाउडर तीखा कम जादा आप कर लीजेगा जैसे आपको पसंदो मसाले डालके बस मिक्स कर लेंगे और डालेंगे हम यहाँ पे दो मीडियम साइज के टमाटर का पेस्ट थोड़ा सा हम जार में पानी डालके डाल देंगे मसाले में और 4-5 मिनिट मसाले को तब तक भूनेंगे जब तक मसाले के साइज से ते अलग न दिखने लगे तमाटा टालने के बाद मैंने चार से पाच मिनिट अच्छे से भूल लिया है अब हम डालेंगे एक चम्माज धन्या पाउडर साथी हम डालेंगे एक चम्माज जीरा पाउडर नमक डालेंगे स्वादा नुसाल दो मिनिट के लिए मसाले डालके और भूनेंगे हम दो मिनिट मैंने मसाला डालके अच्छे से भून लिया है अब हम डालेंगे यहां पे आधा चम्मच बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा डालने के बाद हम दो मिनिट के लिए मसाली को मेडियम फ्लिम में और भूनेंगे और जैसे जैसे मसाले हमारा भूनता जाएगा आप देखेंगे इसका जो कलर है मसाले का चेंज होता जाएगा आज की स्वयबिन की रेसिपी से आप रोटी, पराठे, पूड़ी, चावल कुछ भी खा सकते हो बस एक बड़ आप जरूर बनाईएगा बेकिंग सोटा बहुत जाला हम नहीं डालेंगे बिल्कुल छोटे चम्मच के आदे चम्मची हम डालेंगे तो देखें, दो मिनिट मैंने मसाले को और अच्छे से बून लिया है और आप देख सकते हो मसाले का कलर जो है पूरी तरीके से चेंज हो चुका है मसाले अच्छे से बून चुका है, साइड से तेल अलग दिख रहे है डाल देंगे हमें आप पे सोयबिन सोयबिन डालने के बाद हम दो मिनिट मसाले के साथ और बूनेंगे और उससे पहले हम डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला गैस का फ्ले मीडियम रखके हमें सोयबिन को बूल लेना है प्रेंट्स क्या आपने पहले इस तरीके से सोयबिन को बना के खाए हो मुझे कॉमेंट में जरूर बताएगा तो देखे मसाले के साथ मैंने सोयबिन डालके दो मिनिट अच्छे से बोल लिया है सोयबिन पूरी तरीके से हमारा ड्राई हो गया है अब हम डालेंगे जो हमने चाय का लिकर बना के रखे थे तो एक छन्नी ले ले लेंगे और इसे हम चाल लेंगे गैस का फ्लेम इस टाइम हम बिल्कुल लो पे रखेंगे अच्छे से हम मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद जैसे ग्रेवी में बॉयल आ जाए हम पैन को कवर कर देंगे पांच मिनिट के लिए गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे पांच मिनिट हो गए और पेस्टी स्वैबिन की हमारा सबजी बन के तयार है लास्ट में हम डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया बस अच्छे से मिक्स करके गैस का फ्लेम बन कर देंगे धनिया पत्ती डालने के बाद गैस का फ्लेम हम मेडियम कर देंगे और सबजी को दो मिनिट खोल के हम पूरी तरिके से ड्राइ करेंगे तो दो मिनिट बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे तो तैयार हो गया हमारा बहुत ही टेस्टी एकदम नए स्वाद में स्वयबिन की सबजी देखने में जितना ये टेस्टी लग रहा है आपको खाने में इससे कई गुना जादा टेस्टी लागेगा तो चलिए अब हम सर्फ कर लेंगे एक प्लेट में तो फिर्फ एक बड़ा आज की रेसिपी मेरे कहने पे जरूर बना के देखिएगा और खानी के बाद अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर भी कीजिएगा तो नए रेसिपी के साथ हम फिर से मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार